हे दोस्तों नमस्कार, मैं आपका दोस्त इंजीनियर कुमार मनीष स्वागत करता हूं आपके यूट्यूब चैनल Job India में। दोस्तों अभी आपने Job India को सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो, वीडियो को शेयर कर दो। SSB नर्स भर्ती 2021 दोस्तों 116 पदों पर SSB की तरफ से स्टाफ नर्स आईटीआई बीटेक के लिए ज़बरदस्त परमानेंट भर्ती आ रही है। बिल्कुल दोस्तों सरकारी नौकरी है, ऑल इंडिया भर्ती है, इसमें दूसरे स्टेट वाले जो है फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं नोटिफिकेशन कब आएगी, कब से आप लोग फॉर्म को अप्लाई कर सकती हो, क्योंकि दोस्तों आज की बहुत ही बड़ी ऑफिशियली अपडेट निकल के आ रही है। आप लोगों को बताने वाले हैं कब से आप लोगों का ऑनलाइन स्टार्ट होगा, साथ ही क्वालिफिकेशन क्या होगी, जॉब लोकेशन क्या होगी, अप्लीकेशन फ़ीस कितनी लगेगी और इसका सिलेबस क्या है। तो बिल्कुल दोस्तों हमारे साथ बने रहिए, पूरा वीडियो देखिए। आपको इस वीडियो में सारी इन्फॉर्मेशन देंगे और जो यहाँ पे शॉर्ट नोटिफिकेशन जारी किया गया है इसके माध्यम से बिल्कुल ऑफिशियली इन्फॉर्मेशन दी जाएगी। तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। चलिए आपको लेके चलते हैं ऑफिशियली नोटिफिकेशन पर। दोस्तों यह नोटिफिकेशन ऑफिशियली पब्लिश की गई थी, आप लोग यहाँ पे सबसे पहले प्रूफ देख लो, है ना दोस्तों। आप लोग देखिए 9 जुलाई 2021 को यह नोटिफिकेशन ऑफिशियली जो कि शॉर्ट नोटिफिकेशन है, अभी दोस्तों शॉर्ट नोटिफिकेशन है, ये पब्लिश कर दिया गया था 9 जुलाई को। और ये दोस्तों अपकमिंग वैकेंसी है, इसके बारे में बड़ी अपडेट है जिसकी जानकारी अभी मैं आपको देने वाला हूँ। सबसे पहले ऊपर आप लोग देख लो, government of India, ministry of home affairs, office of the director general, Sashastra Seema Bal. दोस्तों सशस्त्र सीमा बल SSB की तरफ से ज़बरदस्त परमानेंट भर्ती आ रही है, जिसका नोटिफिकेशन या एडवर्टाइजमेंट नंबर देख सकते हो 338 दिया गया है, 338 इसका नोटिफिकेशन नंबर है। इसमें आप लोग सारी इन्फॉर्मेशन चेकआउट कर लेना, काफ़ी ज़बरदस्त भर्ती है। आपको बता दें इसमें मेल और फीमेल दोनों लोग अप्लाई करेंगे, जिसमें भारत से अप्लाई करेंगे, नेपाल और भूटान से भी यहाँ पे फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। इसमें आपको बता दें जो सैलरी मिलेगी लेवल सिक्स के अंतर्गत अधिकतम सैलरी एक लाख बारह हज़ार चार सौ रुपये मिलने वाली है। और अगर हम बात कर लें तो इसमें दोस्तों चार कैटेगरी है और जिसमें चार पोजीशन है। सब इंस्पेक्टर एसआई पायोनियर की यहाँ पे वैकेंसी है, पायोनियर की, और इसके बाद सब इंस्पेक्टर ड्राफ्ट्समैन की है और सब इंस्पेक्टर कम्युनिकेशन की है और sub inspector staff nurse female के लिए है। अभी दोस्तों देखिए जो स्टाफ नर्स की वैकेंसी है इसमें फीमेल अप्लाई करेंगे और एसआई स्टाफ नर्स फीमेल के लिए यूआर कैटेगरी में सत्रह वैकेंसी है, ईडब्ल्यूएस में दो वैकेंसी, ओबीसी में दस वैकेंसी है और एससी के लिए दोस्तों आठ वैकेंसी है। दो वैकेंसी यहाँ पे एसटी में रखी गई है। टोटल थर्टी नाइन वैकेंसी यहाँ पे एसआई Staff Nurse में रखी गई है। बाकी आप लोग चेकआउट कर लेना, ऊपर है यहाँ पे एक सर्विसमैन के लिए दस परसेंट वैकेंसी रिजर्व रखी गई है। बाकी पायोनीर और कम्युनिकेशन ड्राफ्ट्समैन का आप लोग यहाँ पे देखिए, इसमें जो आईटीआई और बीटेक वाले फॉर्म को अप्लाई करेंगे। आगे यहाँ पे देखिए ऑनलाइन मोड में दोस्तों आप लोग फॉर्म को अप्लाई करने वाले हो। और इसके बाद जो आप लोग देखिए, अगर हम एज क्राइटेरिया की बात करें तो आप लोग अगर बीटेक कर रखे हो या पॉलीटेक्निक कर रखे हो, डिप्लोमा कर रखे हो सिविल इंजीनियरिंग में, तो आप लोग पायोनीर में अप्लाई कर सकते हो। एसआई पायोनीर में जो है एज की बात करें तो थर्टी ईयर्स रखी गई है। अगर यहाँ पे आप लोग ओबीसी हो तो ओबीसी वालों को तीन वर्ष की छूट मिलेगी और एससी और दोस्तों एसटी वालों को पाँच वर्ष की छूट यहाँ पे मिलने वाली है। इसी के साथ अगर हम बात करें तो ड्राफ्ट्समैन की, तो इसमें अगर आपने आईटीआई कर रखा है, ड्राफ्ट्समैन से आईटीआई कर रखे हो और दसवीं पास कर रखे हो, या आपके पास सर्टिफिकेट है और ऑटो कैड ऑटो कैड का आपके पास सर्टिफिकेट है और एक्सपीरियंस है एक साल का, तो आप लोग यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। एज की बात करें तो एटीन से लेकर थर्टी ईयर्स यहाँ पे एज क्राइटेरिया रखी गई है। एसआई कम्युनिकेशन की बात करें तो इसमें अगर आपने इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन में बीटेक कर रखा है या कंप्यूटर साइंस में बीटेक कर रखा है या आईटी में बीटेक कर रखा है तो भी आप लोग एसआई कम्युनिकेशन में फॉर्म को अप्लाई करोगे। एज क्राइटेरिया थर्टी ईयर्स रखी गई है और सभी को ओबीसी और एससी एसटी वालों को एज क्राइटेरिया में छूट मिलने वाली है। एसआई Staff Nurse की बात करें तो इसमें फीमेल अप्लाई करेंगे और एज की बात करें तो ट्वेंटी वन से लेकर थर्टी ईयर्स आप लोगों की एज लिमिट रखी गई है। ये दोस्तों यूआर कैटेगरी के लिए है, इक्कीस से तीस साल के बीच में आपकी एज होनी चाहिए। Staff Nurse फीमेल के लिए इसमें ओबीसी वालों को तीन वर्ष की छूट मिलेगी और एससी और एसटी वालों को पाँच वर्ष की छूट Staff Nurse में मिलने वाली है। आप लोगों को बोला जा रहा कि यह जो यहाँ पे शॉर्ट नोटिफिकेशन है, जब यहाँ पे एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ में पब्लिश की जाएगी उसके तीस दिन के अंदर फॉर्म को अप्लाई करोगे। तो दोस्तों बता दें बड़ी खबर है, पंद्रह नवंबर पंद्रह नवंबर की डेट में दोस्तों यह एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ में पब्लिश की जाएगी। अभी यहाँ पे हमने मेल किया था, उसका रिप्लाई यहाँ पे दिया जा रहा है। और आपको बता दें नवंबर में ही दोस्तों यह नोटिफिकेशन आने वाली है, क्योंकि दोस्तों यह भर्ती जो है दो हज़ार इक्कीस में आने वाली है। लेकिन अभी देखिए जुलाई में नोटिफिकेशन जारी किया गया है और दिसंबर से पहले जो है ऑफिशियली वेबसाइट पर फॉर्म को यहाँ पे भरवाना स्टार्ट कराया जाएगा। लेकिन अभी यहाँ पे अपडेट निकल के आ रही कि नवंबर में भर्ती आएगी। तो नवंबर पंद्रह नवंबर को दोस्तों एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ में पब्लिश की जाएगी। उसके आप लोग जो है पंद्रह दिसंबर तक फॉर्म को अप्लाई करेंगे। तो पंद्रह नवंबर से पंद्रह दिसंबर तक अप्लाई करेंगे और दिसंबर से पहले जो है यह भर्ती आना यहाँ पे कंफर्म हुआ था, पहले ही यहाँ पे बोला गया था। तो इसलिए दोस्तों दिसंबर से पहले भर्ती आ रही है तो नवंबर में यह भर्ती आने वाली है। तो बस वेट करिए, जल्दी आप लोगों के लिए भर्ती आएगी। इसमें अगर हम बात करें तो यूआर कैटेगरी के लिए, ईडब्ल्यूएस के लिए, ओबीसी के लिए तो दो सौ रुपये का दोस्तों यहाँ पे एप्लीकेशन फ़ीस यहाँ पे लगने वाला है। दो सौ रुपये का एप्लीकेशन फ़ीस लगेगा। इसके बाद दोस्तों हम आपको बता दें सिलेबस क्या होगा, सिलेबस की जानकारी आपको देने वाले हैं और हमने आपको बता दिया है इंपॉर्टेंट डेट के बारे में, क्वालिफिकेशन के बारे में बता दिया है, एप्लीकेशन फ़ीस में बता दें तो जो एस सी है जो एस टी हैं और जो ई एक्स सर्विस मैन हैं और जो फीमेल कैंडिडेट हैं, इनके लिए कोई पैसे नहीं लग रहे हैं। तो जो स्टाफ नर्स है फीमेल की वैकेंसी है, थर्टी नाइन वैकेंसी है, उसमें जो फीमेल अप्लाई करेंगे उनके लिए ऑनलाइन बिल्कुल फ्री है, कोई पैसे नहीं लगेंगे। तो बड़ी अपडेट है, जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, क्योंकि बिल्कुल ऑफिशियली शॉर्ट नोटिफिकेशन है। चलिए अब बात करते हैं सिलेबस के बारे में और उसे अच्छे से आप लोग टारगेट करिए, अच्छे से तैयारी करो, क्योंकि दोस्तों भर्ती हंड्रेड परसेंट आने वाली है। इसके अलावा आपको बता दें जो बीएसएफ की वैकेंसी निकाली गई थी, बीएसएफ की एक सौ दस वैकेंसी निकाली गई थी, उसका चौदह नवंबर को एग्जाम होने वाला है। बीएसएफ का दोस्तों यहाँ पे देखिए चौदह नवंबर को बीएसएफ पैरामेडिकल स्टाफ का, जिसमें स्टाफ नर्स है, उनका भी यहाँ पे एग्जाम चौदह नवंबर को होने वाला है। इसके बाद दोस्तों SSB की वैकेंसी यहाँ पे आ रही है, तो बड़ी खबर है। अगर आप लोग डिफेंस लाइन में जाना चाहते हो तो आपके लिए बहुत ही अच्छा मौका है। चलिए दोस्तों सिलेबस देखते हैं। तो दोस्तों एप्लीकेशन फ़ीस यहाँ पे देखिए जानकारी है, बाद में यहाँ पे सिलेबस देखते हैं। सिलेबस में अगर हम बात करें तो एक सौ अस्सी मिनट का समय होगा। एक सौ अस्सी मिनट में आपके जो है यहाँ पे दोस्तों, अभी देखिए सिलेबस चेंज भी हो सकता है, पहले बोल रहा हूँ, लेकिन यहाँ पे दोस्तों जो मैं आपको बता रहा हूँ कि कौन-कौन से टॉपिक आएंगे, इसे अच्छे से कवर कर लेना, बहुत बेनिफिट्स आपको मिलने वाला है। तो एक सौ अस्सी मिनट का समय होगा या फिर एक सौ बीस मिनट का समय होगा। सौ क्वेश्चन आपके एग्जाम में आने वाले हैं और सौ क्वेश्चन में general awareness and aptitude maths से दस क्वेश्चन आएंगे, दस नंबर का होगा। जनरल अवेयरनेस एंड मैथ्स से दस क्वेश्चन दस नंबर का आएगा। ये दोस्तों सभी के लिए सिलेबस है। जनरल इंग्लिश से दस क्वेश्चन दस नंबर का आने वाला है। इंग्लिश आ भी सकता है, नहीं भी आ सकता है, लेकिन जो नर्सिंग सब्जेक्ट है मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अस्सी क्वेश्चन नर्सिंग से आएंगे, अस्सी नंबर का आएगा। और आपको बता दें दोस्तों, आपके पास अच्छा मौका है, nursing and general awareness and aptitude math पर अच्छे से फोकस करिए। SSB को टारगेट रखकर आप लोग तैयारी करिए अगर आप लोग डिफेंस लाइन में जाना चाहते हो, क्योंकि दोस्तों परमानेंट भर्ती आ रही है और इसमें स्टाफ नर्स ही फॉर्म को अप्लाई कर सकती हैं। तो थैंक यू दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।